आप में से बहुत मित्र जॉर्ज गुरिएफ गुरजिएफ के बारे में मुझे जानना चाहते थे, तो इस वीडियो में हम जॉर्ज गुरजिएफ का साधना का जो पद्धति है उसके बारे में हम थोड़ा प्रकाश डालेंगे। तो इसमें महत्वपूर्ण बात यह है कि गुरजिएफ कौन था, क्या करता था, ये महत्वपूर्ण बात नहीं है कि उसके साधना की विधि क्या थी, वो अपने शिष्यों को कैसा साधना करवाता था और कैसा लाभ होता था लोगों को, उसके बारे में चर्चा करेंगे। तो गुरजिएफ का जो साधना का पद्धति है वो सबसे खतरनाक पद्धति था, उस जैसा कोई आदमी नहीं था। गुरजिएफ को ये भी बोल, बोला जाता कि वो शैतान संत है, रैशनल सेंट बोलते हैं उसको, है ना, उसको शैतान संत बोलते हैं। वो अद्भुत आदमी था, वो तलवार जैसा भी था, फूल जैसा भी था। कहते हैं जब वो शिष्य के आगे बैठ के बोलता था तो एक तरफ बैठने वाले उसको संत जैसा दिखाई पड़ता था, एकदम नरम कोमल जैसा, और दूसरी तरफ बैठने वाले उसको एक खतरनाक मुजरिम जैसा भी देखते थे। उसके पास ऐसी अद्भुत क्षमता थी, वो दो आँख, एक आँख में वो कोमलता भी प्रकट करता था, दूसरी आँख में कठोरता भी प्रकट करता था। तो गुरजिएफ की साधना की विधि में कोई भी नियम है नहीं। वो क्या खाना क्या नहीं खाना, माला दीक्षा पहनना कि नहीं पहनना, शास्त्रों को पढ़ना नहीं पढ़ना, इसका कोई भी मतलब है नहीं। गुरजिएफ खुद ही सिगरेट पीता था लगातार। आप उसकी वीडियो में देखिए, जहां आप देखेंगे वो लगातार सिगरेट पीता हुआ आपको दिखाई पड़ेगा। तो गुरजिएफ ये कहता है कि तुम क्या खाते हो, क्या पहनते हो, इसका कोई अर्थ है नहीं। ऐसा नहीं कि तुम सिगरेट नहीं खाते हो इसलिए तुम ध्यानी हो जाओगे, ऐसा नहीं कि तुम विशेष कोई अनुष्ठान करते हो, कोई पूजा पाठ, व्रत, तपस्या, तप, ध्यान इत्यादि करते हो तो आपको ज़्यादा आध्यात्मिक लाभ होगा, ऐसा है नहीं। वो आध्यात्मिक साइंस की तरह लेता था और उसका सेंटर में क्या था कि वो अहंकार को गिराता था। गुरजिएफ के लिए एक ही बाधा है, वो है अहंकार। तो वो अहंकार को गिराने का उप, उपयोग करता था। जो भी उसके पास आते थे वो उसको अह, उसके अहंकार को गलाने में लगाता ल, लगता था। उसको और कोई मतलब है नहीं, क्योंकि संतों को पता है आदमी की समस्या क्या है। आदमी की समस्या अहंकार है। आदमी की समस्या ये नहीं कि जैसे आद, आदमी बोलते हैं, शिष्य बोलते हैं कि गुरुजी मैं बड़ा धीनी हूँ, मैं ये पीता हूँ, ये खाता हूँ, मैं पतित हूँ, ये वो, ये बकवास है। इसमें भी और ज़्यादा अहंकार है। जो आदमी बोलता है कि गुरुजी मैं कुछ भी नहीं खाता, शुद्ध हूँ, शाकाहारी हूँ, इस तरह जो बोलता है वो अहंकारी है, उससे ज़्यादा जो ये बोलता है कि मैं सिगरेट पीता हूँ, शराब पीता हूँ, ऐसा पतित हूँ, मगर जो पतित हूँ बोलेगा वो भी एक अहंकार है, क्योंकि वो भी हूँ तो बोल रहा है ना, है ना। पतित हूँ बोलो या अपने को शुद्ध हूँ बोलो, दोनों तरह से आप अहंकारी हो। तुम कौन हो कहने वाले कि मैं ये हूँ वो हूँ? आप जो हूँ बोलो, इससे कुछ फर्क नहीं पड़ेगा। आप हूँ बोल रहे हो ना, तो आपके अंदर अहंकार है और सभी के भीतर अहंकार है, ये पता है। इसलिए शिष्य के साथ सीधे ही वार करना है, उसके अहंकार पर वार करना है। तो गुरजिएफ ऐसा ही वार करता था। इसलिए गुरजिएफ ऐसा भी प्रयोग करता था, जो आदमी उसके पास आता था उसको वो शराब पिला देता। आप असम्मित पड़ जाओगे, ये शराब, नशा इत्यादि, इसको तो अध्यात्म का दुश्मन माना गया, मगर गुरजिएफ का ये मानना था कि तुमको शराब पिला के फिट नहीं कर दो तो तब तक तुम कुछ गलत ही बोलोगे। सत्य तुम्हारे मन में क्या है वो तुम नहीं बोलते हो। जब आप शराब पीते हो तब आपके मन में क्या है वो आप बोलते हो, हम सबको पता है ना। जो शराब नहीं पीते वक्त जो आदमी है वो बहुत छक्का पंजा होता है, वो बहुत नाटकी तरह तरह से बोलता है, भीतर कुछ और होता है, बाहर अपने को और तरह से बोलता है। भीतर उसकी गाली होती है, वासना होता है, क्रोध होता है, मगर बाहर वो अच्छे अच्छे शब्दों का उपयोग करता है। इसको हम बोलते हैं नन शराबी लोग। नन शराबी लोग का ये अर्थ है कि जो जिसके पास भीतर नशा नहीं है, जैसा है वैसा बोलने का, जो नाटक करता है। गुरजिएफ ये मानता था कि तुम शराब पी लो और तब मुझे बात करो, और जितनी ज़्यादा हो सको तुम शराब पी लो और फिर मेरे आगे बैठो। तो ऐसे वो शराब पिला के लोगों को बैठा था, क्योंकि शराब के कारण वो लोग अपने भीतर क्या है कैसा है वो बोल देते है ना, वो लाज शर्म भी नहीं होता, वो उसमें वो होता है। मगर इसका अर्थ ये नहीं कि शराब पीना अच्छा है, वो एक साधना की विधि की तरह प्रयोग करता था। तो ये एक उपाय था। तो इस तरह और बहुत सारे वो अभ्यास करवाता था। ऐसे भी कहते हैं कि गुरजिएफ कहीं पर कार्यक्रम रखता था, डेट और वेन्यू लोगों को दे देता था कि इस समय इस जगह कार्यक्रम करना है, तो वो उसका इन्फॉर्मेशन दे देता था और कुछ सौ डेढ़ सौ लोग आ जाते थे उस स्थान पर। और जब कार्यक्रम शुरू होने का वक्त होता था तो गुरजिएफ ये खबर दे देता कि भाई इधर अब कार्यक्रम नहीं होगा, कैंसिल हो गया कार्यक्रम, कोई सौ किलोमीटर दूर दूसरी जगह पर तीन दिन के बाद होगा। तो ऐसी वो सूचना देते थे। इसलिए नहीं वो सूचना देता था कि उसका कोई समस्या आ गया तो कैंसिल करना पड़ा, इसलिए नहीं, वो जान जान के करवाता था। इसलिए करवाता था कि ये जो शिष्य मेरे पास आ रहे हैं तो इनके पास कितनी प्यास है, ऐसे ही आए हैं कि कुछ सत्य को जानने के लिए भीतर इनके भीतर अभिप्सा भी है, कुछ भीतर है कि नहीं, ये पहचान करने के लिए वो करवाता था। इसलिए जो लोग वहाँ पर आते थे उनमें से आधे लोग तो चले जाते थे, वो बोलते थे कैसा आदमी है, हमको परेशान कर दिया, वहाँ से यहाँ तक आए, अब यहाँ से वहाँ बोला चल रहा है, हम नहीं जाएंगे। तो ऐसा करके आधे लोग वहाँ से वापस आ जाएंगे। तो वो सिलेक्शन हो गया शिष्यों का। और गुरजिएफ ऐसे सतही और सस्ते किस्म के शिष्य के पास काम नहीं करता था, तो इसलिए छनौट करने का तरीका था, वो वही शिष्य के साथ काम करता था जो जिसके भीतर सत्य चाहने के लिए प्यास है, गहन प्यास है। तो ऐसे प्यासी शिष्यों को छनौट करने के लिए उसकी व्यवस्था थी। तो ऐसे दूसरे तीन दिन के बाद दूसरी जगह पर ले जाएगा और वहाँ जाने के बाद भी वो ऐसा करेगा कि यहाँ से फिर कुछ पचास किलोमीटर आगे दूसरी जगह पर करना है, तो कुछ लोग वहाँ से भी छँट जाएंगे। तो ऐसे कोई बीस तीस लोग उसकी निश्चित जगह पर पहुँचेंगे गुरजिएफ के। तो बीस तीस लोगों पर वो काम करेगा फिर। और उस, उसने जो अहंकार है लोगों का वो आधा तो मिटा ही दिया इसे, है? लोगों को पता नहीं है गुरजिएफ क्या कर रहा है, लोगों का अहंकार मिटा रहा है। जो अहंकार ये बहुत वो फिरता ही हो गए। और जो आए हैं वो इसलिए आए हैं कि वो अपना अहंकार गिराने में वो तैयार है, है ना, अहंकार गिराने में वो लोग तैयार है। तो आधे अहंकार तो उसने ऐसे ही मिटा लिया और किस किसी को पता ही नहीं हुआ। फिर गुरजिएफ ऐसा करेगा, आश्रम में बैठेगा, वो लोगों को काम करवाएगा, वो कुछ प्रवचन ध्यान इत्यादि नहीं कर, कर कराता है ना। वो ऐसे ही बैठेगा और लोगों को बोलेगा, किसी को तो झाड़ू लगा बोलेगा, किसी को तो गड्ढा खोद बोलेगा, किसी किसी को वो पत्थर बोक के ला बोलेगा। तो ऐसे काम करवाएगा, है ना। तो लोग वो काम भी कर, करते हैं और उनमें से कुछ लोग वहाँ से भी भागेंगे। वो बोलेंगे कि ये कैसा आदमी है, ध्यान सिखाने लाया, यहाँ गड्ढा खोदा रहा है, कैसा ये पागल है बोल के कुछ लोग वहाँ से भी भाग जाएंगे। तो ऐसे ही सिलेक्शन होगा शिष्यों का।
तो उसके बाद <coughs> गुरजिएफ ऐसा भी कार्य करवाता, वो बोलेगा कि एक किसी घर पर बीस तीस लोगों को बैठाएगा और उनको बोलेगा तुम एक माह तक यहाँ रुकना है, एक महीने तक, और तुमको किसी से बोलना नहीं है और मुझसे भी बोलना नहीं है। और गुरजिएफ कुछ भी नहीं करवाता उनसे। वो बोलेगा कि तुमको किसी से बोलना नहीं है, जो बीस लोग तीस लोग तुम हो, तुम ऐसे रहो जैसे तुम ही हो और कोई है नहीं। तो किसी से इशारा भी नहीं करना है, किसी से बात भी नहीं करनी है, कोई है ही नहीं ये समझना है। रास्ते में चलने वक्त किसी पे धक्का लग गया तो सॉरी भी नहीं बोलना है, क्योंकि वहाँ पर कोई है ही नहीं, और मुझे भी बात नहीं करना है। तो ऐसे एक महीने तक वो शिष्य को वहाँ ठहराता, और एक महीने तक ऐसे बैठना बहुत मुश्किल है, क्योंकि लोग तो इगोइस्ट है ना, वो तो नहीं बोल के बात नहीं करके बैठ नहीं सकेंगे। और हमारा जो बात करने की व्यवस्था है वो है क्या, हम एक दूसरे से बात इसलिए करते हैं तो एक दूसरे का अहंकार को पुष्टि कर देता है, दूसरा पहले का। हम अपना अहंकार को पुष्टि करने के लिए एक दूसरे से बात करते हैं। आप देखें ऐसे बात करते हैं ना, तो बात में क्या होता है, एक आदमी कुछ बोलता है, वो अपने बारे में कुछ बोलता है, वो ये बोलता है कि मैं ऐसा हूँ ऐसा हूँ, मेरा ये इतना घर है, ऐसा कार है, इस तरह बोलता है। तो वो अपना अहंकार दिखा रहा है ना, तो लोग के पास कोई लोग आ जाए तो उसके पास वो दिखा देता है अपना अहंकार। और दूसरा जो लोग है वो दो काम करता है। पहला काम तो पहले का जो अहंकार है उसको समर्थन देता है, हाँ हाँ जी अच्छा है आपका, बहुत बड़े है, ये वो बोलेगा, और पहले वाले का वो अहंकार को तुष्टि करेगा और बाद में अपना अहंकार को भी वो प्रकट करेगा। उसके बाद वो दूसरा वाला भी बोलेगा मैं भी ऐसा हूँ ऐसा हूँ, ये वो बोलेगा, और पहले वाला उसका समर्थन करेगा। तो हमारा जो बातचीत करने का सिस्टम है ना, वो एक दूसरे का अहंकार को पुष्टि करना है। तो इसलिए अहंकार को मिटाना है तो बातचीत बंद करो, और दूसरे है ही नहीं। और एक महीने तक अपना अहंकार को किसी के आगे आप दिखा नहीं पाए तो आपका अहंकार तो गल ही जाएगा। तो ऐसे एक महीने तक शिष्य वहाँ रुक नहीं सकते थे, वो कुछ दो साल दो चार दिनों में भाग जाते थे, मुश्किल से दो चार लोग ही वहाँ बसते थे वो एक महीने तक। वो एक महीने तक रुकने वालों में से एक बहुत बड़ा पश्चिम का गणितज्ञ है अस्पेंस्की, तो वो रुक पाया एक महीने तक। जब वो एक महीने तक वहाँ रुक के आया, अस्पेंस्की ने अपनी किताब में लिखा है कि ये बहुत अद्भुत संत था गुरजिएफ। उसने मुझे पता ही नहीं दिया मेरा अहंकार वो गिरा रहा है और मेरा अहंकार गिर गया। और तीस दिन के बाद जब वहाँ से मैं बाहर निकला और ऐसा निकला कि जैसे मैं है ही नहीं है। तो ऐसा अद्भुत बात बन गया जो लोगों को जन्मों जन्मों लगता, वर्षों लगता, पचास साल तक ध्यान तपस्या करके भी जिसको नहीं होता, गुरजिएफ तीस दिन में ऐसे ही कर देता और लोगों को पता भी नहीं होता कि वो क्या कर रहा है। तो इतनी चालाकी से लोगों का अहंकार गिराने का काम करता था गुरजिएफ। तो मित्रों, अद्भुत संत है। तो गुरजिएफ से हम यही कला सीखें कैसे अपना अहंकार को गिराना है, क्योंकि अहंकार ही हमारा सबसे बड़ा बाधा है। और ये अहंकार हजार रास्ते पे खड़ा होगा, हजार तरीका होंगे इसका। ये बोलेगा मैं बड़ा हूँ, तुम बड़े हो, कोई बोल देगा तो ये खड़ा हो जाएगा, हाँ मैं तो बड़ा हूँ, अहम ब्रह्मास्मि, इस तरह के वाक्य है ना शास्त्र में। तो इन वाक्यों में से भी वो खड़ा हो जाएगा कि मैं बड़ा हूँ। और ऐसे भी वाक्य ही, तुम पतित पाप हो, तुम पतित हो और राम पावन है, तुम दास हो, तुम शूद्र हो। तो फिर ये अहंकार ये बोलेगा हाँ मैं शूद्र हूँ, आपकी मिट्टी के पैर का धूल हूँ इत्यादि ये बोलेगा और वो शूद्र होके खड़ा हो जाएगा। उसको ज्ञानी बोल दो कि वो शास्त्र पढ़ेगा, अध्ययन करेगा, प्रवचन सुनेगा तो वो खड़ा हो जाएगा। वो उसका अहंकार कि हाँ मैंने बहुत जान लिया, इधर बहुत लोग मेरे पास भी सुनते हैं ना, मुझे बताते हैं कि मुझे ये पता हो गया, वो पता हो गया। गुरुजी वो क्यों बोलते हैं ऐसा? क्यों उन्होंने कृष्णमूर्ति osho जैसे अनेक गुरुओं का प्रवचन सुना है वहाँ पर, और वो सुनने के कारण उनको कुछ ऐसा मालूम हुआ कि उनको पता हो गया, वो शास्त्रों का ज्ञान पता हुआ उनको, और उससे भी अहंकार खड़ा हो जाएगा कि मैं ज्ञानी हूँ, ये बोल जाएगा। और कुछ ध्यान करेंगे और कुछ छोटी मोटी ध्यान की अनुभव होंगी, किरणें आएंगी, तो फिर अहंकार खड़ा हो जाएगा, हाँ मुझे ध्यान हो गया। <laughs> है ये अहंकार भैया बहुत ही कातिल है, ये चालाक है, इसको मिटाना बहुत ही सूक्ष्मता चाहिए, बहुत ही चालाकी से ही ये मिटेगा। तो गुरजिएफ के पास ऐसी चालाकी थी। तो मित्रों, इस अहंकार को मिटाने के लिए मेरे पास भी कुछ ऐसे प्राइवेट गाइडेड meditation है, जो नए मित्र हैं वो आप इसको अप्लाई करके ध्यान में डूब सकते हैं। उसके लिए आप मुझे बात करें, उसका नंबर और लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है।